हेलो स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप लोग मैं हूँ सचीनार एक बार फिर से स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल एस जे डेकेड़ी पे तो आज हम आपके लिए लिखर के आगे हैं tricky network theory का एक और अच्छा सा question और इस question को हम लोग solve करेंगे three different method से फिर comment करके आप बताईएगा कि कौन सा method आपको ज्यादा अच्छा लगा और ये three method के अलावा अगर आपको कोई method अगर आता होगा तो उससे भी आप solve कीजिएगा फि आपको बोड पर दीख रहा होगा ये question इसमें find करना है effective resistance और equivalent resistance across the terminal a-b ठीक है तो सबसे पहले हम लोग method one apply करते हैं तो method one हम लोग क्या करेंगे symmetry CT method से हम लोग solve करेंगे तो देखिए आपका target terminal a-b है तो इसमे axis of symmetry आपको search करना है तो कौन सा axis of symmetry होगा देखिए यहाँ पर अ axis of symmetry ठीक है और यह क्यों सा axis of symmetry है perpendicular axis of symmetry क्योंकि जो आपका axis of symmetry है with perpendicular to the target terminal y y-dash ठीक है यहाँ पर यह आपका axis of symmetry क्यों सा है this is the perpendicular axis of axis of symmetry perpendicular axis of symmetry तो मैंने बताया था कि perpendicular axis of symmetry अगर होगा तो उस perpendicular axis of symmetry पे आने वाले कोई भी link और joint अगर उस perpendicular axis of symmetry पे होगा तो उसको आप simply open कर सकते हो या remove कर सकते हो तो यहाँ पर ध्यान दीजेगा यहाँ पर अगर M point की बात करेंगे तो यहाँ पर एक क्या बन रहा है joint बन रहा है ठीक है तो अगर यहां पर joint बन रहा है तो इस joint को आप यहां से क्या कर सकते हो open कर सकते हो ठीक है तो इस joint को हम लोग क्या कर सकते हैं यहां से इस joint को मैंने क्या कर दिया open कर दिया, तो जैसे इस joint को आपने open कर दिया, तो यहाँ पर आप question बहुत ही simple हो गया, ठीक है, आप देखिए, यह 5 second में question solve हो जाएगा, तो देखिए, यहाँ पर जैसे मैंने इस joint को open किया, तो यहाँ से आपका क्या हो गया, यह दोनों resistance किसमें आगे, series में आगया, क्योंकि देखिए, यहाँ से semi path है, तो इसमें क्या होगा, यह दोनों resistance में, semi current flow करेगा, तो यह दोनों resistance किसमें आजाएंगे, series connection में, ठीक है, यह R और R का क्या हो जाएगा, 2R हो जाए this is the point P and this is the point Q ठीक है यहाँ पर P और Q के बीच में यह क्या है? R है और again P and Q के बीच में यह 2R है तो अगर दो same point के बीच में अगर different element connected होते हैं तो कहीसा connection होता? That is parallel connection तो यहाँ पर 2R और R क्या है? दोनो P और Q point के बीच में ही है तो यह 2R और R किस में होगा? परिलर connection में होगा, ठीक है? तो इस दोनों का परिलर combination बताएं कितना होगा? तो मैंने बताया था R और 2R का directly 2R by 3, ठीक है? R और R का 2R का क्या हो जाएगा? 2R by 3, तो यहाँ से यह दोनों resistance का जो परिलर combination होगा this is 2R by 3 ठीक है? अगें, इस 2R by 3 के साथ में यह R और R किस में आ जाएगा? स्रीज में आ जाएगा तो इसका एक modified figure बना लेते हैं इसका एक modified figure हम लोग बना लेते हैं फिर आपको question बहुत ही आसान दिखेगा, ठीक है? तो यहाँ पर देखिए this is R और यह आपका होगया 2R by 3 और this is R यह 2R by 3 this is R ठीक है? और again A और B के बीच में क्या connected है? R और 2R ठीक है? चोकि यह दोनों भी किस में आ जाएगे? स्रीज connection में आ जाएगे ठीक है? तेहाँ पर भी क्या हो जाएगा आपका? R और 2R ठीक है? आप देखिए यहाँ पर R, 2R by 3 and R यह तीनों किस में आ जाएगे? स्रीज connection में आ जाएगे? जैसी यह स्रीज connection में आ जाएगा? तो कितना हो जाएगा? यह दिस इस 2R by 3 R plus 2R तो यहाँ से कितना हो जाएगा? दिस इस 8R by 3 यह कितना हो जाएगा? 8R by 3 अगें 8R by 3 and 2R किस में आ जाएगा? पैलर कॉंबिनेशन में? क्योंकि दो स्रेम पॉइंट के बीच में डिफरेंट इलमेंट कनेक्टेड है तो कैसा connection होगा? पैलर कलेक्शन होगा तो यहाँ पर फाइनली आपका effective resistance across the terminal जो आपका आएगा that will be equal to क्या होगा? 8R by 3 पैलर with 2R तो कितना आ जाएगा? देखिए यहाँ से यह आपका हो जाएगा R1, R2 by R1 प्लस R2, तो 16R squared upon 3 and divided by कितना हो जाएगा? आपका दिस और छे 14R upon 3 तो यहाँ से 33 cancel, एक R squared से 1R cancel out हो जाएगा, तो that will be equal to क्या हो जाएगा finally? आपका this is 8R by 7 8R by 7, ठीक है? आप इसमें देखिए अगर R का value अगर आपको कुछ दिया हुआ रहे, ठीक है, suppose that R का value अगर 1 ohm दिया रहे, 2 ohm दिया रहे या 10 ohm दिया रहे, तो rightly आप यहाँ पर R का value put कर दोगे तो अगर मैं बात करूँ, अगर R का value अगर 1 ohm होगा सारे identical resistance अगर इसके connected है तो यहाँ पर जो answer होगा R A B का कितना आ जाएगा तो R A B equal to 8 by 7 और into R का value 1 that is 8 by 7 ohm ठीक है, तो यह आपका right answer होगा 8 by 7 ohm, तो यह तो था method 1 तो आईए, अब इसी question को solve करते हैं हम लोग method 2 से, ठीक है method 2 में भी हम लोग क्या करेंगे symmetricity method का use करेंगे लेकिन थोड़ा सा way हमारा different होगा, ठीक है तो आप मैंने बताया था जो आपका axis of symmetry होता है that divide the network into two equivalent or two identical parts, ठीक है तो यहाँ पर आपको देखिए अगर मैं बात करूँ, this is yy- yy-dash, yy-dash क्या है आपका that is perpendicular axis of symmetry है यह क्या perpendicular axis of symmetry perpendicular axis of symmetry ठीक है, तो यह perpendicular axis of symmetry है और अगर इसके about इस network को fold करोगे अगर इसके about इस network को fold करोगे तो क्या होगा, यह इसको superimpose कर लेगा, ठीक है यह resistance इसको superimpose कर लेगा और यह resistance इसको superimpose कर लेगा ठीक है, so basically the axis of symmetry that divides the network into two equivalent parts ठीक है, तो अब एकची बताइए, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, तो अगर हम लोग इसको माल लेते हैं, this is the part number one और इसको माल लेते हैं, part two से क्या करेंगे, multiply करेंगे that will give the final result ठीक है, तो अब यहाँ पर बताइए अगर मैं बात करूँ, आपका part number one का, जो आपका effective resistance होगा, across am, ठीक है तो क्या होगा आपका अगर मैं बात करूँ कि part number one का, जो effective resistance होगा across am, ठीक है और part number two यह दोनों आपस में क्या होगे बराबर होगे, यह दोनों आपस में क्या होगा, बराबर होगा, और इसको मैं मा लेता हूँ, this is r- इसको क्या मा लेते हैं, r- तो finally बताइए, देर फरम लोग बोल सकते हैं, कि आपका यहाँ पर r-ab का जो value होगा that will be equal to two times of r- यह क्या होगा, two times of r- इसको मा लेते हैं, equation number one ठीक है, तो एक पार का हम लोग यहाँ पर calculate कर लेते हैं that is r-am निकाल लेते हैं, उसको 2 से multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा, overall resistance निकल जाएगा that is r-ab, ठीक है तो आप यहाँ पर देखें एक पार का मैं calculate करता हूँ ठीक है, एक पार को calculate करते हैं तो देखें यहाँ पर क्या है, this is the axis of symmetry और मैंने और point बताया था कि axis of symmetry क्या होता equipotential line होता है, मतलब उस पर आने वाले सारे point क्या होते हैं equipotential point होते हैं ठीक है, तो आप देखें यहाँ पर इसका थोड़ा से modified figure बना लेते हैं तो this is the axis of symmetry यह आपका क्या है, axis of symmetry है y-wise यह क्या है आपका axis of symmetry है अब देखें connection किस तरह से है इसको supported मैं माल लेता हूँ यहाँ पर इस point को मैं माल लेता हूँ यहाँ पर क्या है आपका अब देखें ध्यान दीजे जैसी आपने axis of symmetry यह लिया तो क्या होगा यह इस resistance को क्या करेगा इस resistance को दो part में split कर देगा इस part में चला जाएगा r by 2 और इस बाले part में चला जाएगा r by 2 ठीक है क्योंकि आपको पता है कि जो आपका r equal to होता है that is rho l by a होता है तो यहाँ पर हम लोग बात करें र is directly proportional to l ठीक है अगर आपका resistance है जिसका value क्या है r है और इसका length क्या है this is l है ठीक है और इसको अगर हम लोग 2 part में cut करते हैं अगर हम लोग 2 part में cut करते है है तो इंदर कितना हो जाएगा this is l by 2 और यह क्या हो जाएगा l by 2 तो अगर यह एक part का l by 2 हो गया resistance भी इसका क्या होगा that is r by 2 इसका भी क्या हो जाएगा r by 2 क्योंकि r क्या है directly proportional to l है ठीक है बस इसी concept को हम लोग यूज किये हैं तो यहाँ पर जाएगा part 1 और part 2 दोनों में split होकर कि कितना resistance हा जाएगा r by 2 and r by 2 ठीक है अब देखे this is the point n यह point क्या है n है और यहाँ पर resistance कितना हो गया resistance हो गया r by 2 फिर again यहाँ से जो connected है आपका this is आपका यह M point भी क्या है यह y dash पर ही like कर रहा ठीक है यहाँ पर क्या हो जागा इसी equipotential line पर लाइक कर रहा तो this is point m ठीक है आप देखे है यहाँ से क्या connected n to m क्या connected है this is resistance और यहाँ पर जीसे connection यहाँ पर यहाँ पर किजिए ठीक है तो n to m क्या हो गया that is r फिर again this is the terminal a और a और n के बीच में क्या connected है अ पर देखिएyaa और n के बीच में अर्य वेख्य ह। और एगयन a और m के बीच में क्या connected है और वेजिए अब देखे हैंपर हुआ जए क्या होईक राण। मौहँ मौई यह कृंट्ट है टूँकि अभी अचेजन ऑर गया गणिशन यह को किसे में आ जाएंगे जाएंगे ट्यों किसे में रटे आ जाएगा इस थे दोनों का क्या होगा बताये आर पैलर वीद और वाइट वे लो यह आजाएगा आपका और वाई-3 ठीक है आपको कुलेट कर लेना यहाँ पर आ जएगा आर भाई-3 आब बताएए ये आढ़ बाई-3 जो इसका ओबरल रेजिस्टेंस निकला है ये रेजिस्टेंस और ये रेजिस्टेंस किसमें होगा दोनों स्रीज कनेक्शन में होगा इसके साथ ये ओबर ़ोल क तक्ली के साथ जो इसका ओवर ओल आएगा ठीक है यह ओवर ओल के साथ में यह किसमें है that is पैलिर कनेक्सिन में ठीक है कि एक पार्ट का कि इस बात करें डोनों पार्ट कितना हो जाएगा आपका सो आर ए-बी इफोल टू क्या होगा और लीगे क्या है यह अंसर इसा सब्सक्राइब ने यहां पर ढिंग तो होगा एक है यहां मैं चैंज कर HOW अगर इस और यहां रखना कि कौन सा Δेल्टा कनेक्सण को आप स्टार में चेंज करेंगे इसको हम लोग किस में चेंज करेंगे इसको भी चेंज करो तो बहु जादा फैर नहीं होने वाला तो आपको क्या चेंज करना कि सखेंड़ वाल से बाले डेल्टा को अ-श्टार में चेंज करना है ठीक है तो आप एक थे Hm में हम और मैं इसको चेंज करता हूं डेल्टा टू ैस्ट लेंहां पर क्या हो जाएगा कि एक रेजिस्टेंस यहां पर जाएगा प्रेजिस्टेंस यहां पर तो यहां से इसको रिमूब कर दीजा ठीक है क्योंकि इस डेल्टा को मैं कर चुका हूं अस्टार में ठीक है तो जैसे आप आपने कनवर्ट कर दिया तो अब देखिए क्या होगा तो यहां पर यहां पर ध्यान दीजेगा यह और और किसमें आ जाएगा यहां पर और प्लस और भाई थरी इसका क्या हो जाएगा फोरार भाई ठीक है फाइनली आपको एक बैलेंस भी टस्टोन बिरीज दिखाए अबाल जाए रहा होगा यहां पर देखें यहां पर क्या हो जागा देशिकिटार बाई यह आपका यहां पर रजिस्टिंस कितना हो जाएगा आपका थिसिए है एओ फटॉल रहहा था भी है और आम पर क्या आपका है यह पॉइंक्ट आ यहां प्टुलि Film Sun बैचंड कहले और ठीक है यह आपका आरो गया और हम पर बीच में कितना करेंगे डिसीज आरवाइए आरवाइए ठीक है अब यहाँ पर देखिए दिसीज़ बैलेंस भी टस्टोन बिज्ट क्योंकि यह फोराइब भाइथी और एगेन फोराइब वाइथी और यह दोनों रेसी को कितना हो पर किते हैं आपका मटेट ओर एफ् toys लोगे स subscription इem indicate हमने फवड फोराइब क्यों वाइब भाइड यहाँ मैं उसमें कोई current flow नहीं करता तो उसको simply आप क्या करते हैं open circuit से replace कर देते हो ठीक है क्योंकि यह balancing condition में क्या होता है यह दोनों point का potential सेम हो जाता है जो fifth resistance कोई current flow नहीं करता तो उसको simply किसे किसे से replace कर देते हैं अब देखिए यहां पर क्या हो जाएगा यह दोनों किसमें आ जाएगा और यहां पर और क्या हो जाएगा और और क्या हो जाएगा अब देखे यहां पर पर अप्लो कि और एबी कभेलो क्या होगा तो और एबी कोल टू क्या हो जाएगा 8R upon 3 और पैलर विद क्या हो जाएगा 2R हो जाएगा तो कितना आग यहां से डैटी सीक्स और और यह 8R ठीक है तो यहां से आपका जाएगा 16R squared upon 3 और divided by कितना हो जाएगा that is 14R upon 3 तो यह दो कैंसे लाट हो जाएगा तेहां से आंसर आपका जाएगा 8R by 7 तो यह 3 different method से मैंने इस question को solve किया और आपको देखिएगा इस question को अच्छे से ठीक है और फिर बताइएगा comment करके काउन सा method आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा और इस method के तीनो method के अलावा अगर कोई method अगर आपको आता होगा उस method से भी इस question को solve किजेगा और फिर comment करके बताइएगा comment box में कि क्या answer आपका रहा है ठीक है यह बहुत important question था इस type के question आपको आते रहते हैं ssc.je के लिए भी बहुत important यह question है इस type का question आपको बहुत साड़ एक जांस में मिल जाएंगे ठीक है यहाँ पर value के अब चेंज कर देगा और उसके according r के जगा पर कभी है इसा कर देगा कि यहाँ पर r कर देगा ठीक है तो इस तरह से value change करते रह हैं साथ है बेल आइकोन को जरूर प्रेस कर ले ताकि हमारे आने वाले हर लेक्चर का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे सबसे पहले ठीक है थैंक यूँ